हमारे YouTube channel Gyan Sagar में आपका स्वागत है। आयुर्वेद में घी को बेहद पौष्टिक और कफ और पित्त दोष को खत्म करने वाला माना गया है। दूसरी ओर दूध अपने आप में संपूर्ण आहार है। सर्दी खांसी की स्थिति में दूध में घी मिलाकर पीने की हमारे देश में सदियों से परंपरा है, लेकिन अगर इसमें हल्दी मिला दें तो इसके कई फायदे एक साथ होंगे। हल्दी को लेकर कई वैज्ञानिक रिसर्च भी हुए हैं। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन कंपाउंड सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। अगर कुछ दिनों तक नियमित रूप से दूध, घी और हल्दी का सेवन किया जाए तो इससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है और शरीर में कई बीमारियों का खात्मा हो जाता है। इससे पाचन तंत्र बहुत मजबूत हो जाता है और जोड़ों के दर्द से भी राहत मिलती है। आइए जानते हैं कि दूध, घी और हल्दी को एक साथ पीने से क्या-क्या फ़ायदा होता है। डाइजेशन मजबूत होता है। अगर कुछ दिनों तक नियमित रूप से दूध में घी और हल्दी मिलाकर पिया जाए तो इसका मैजिकल इफेक्ट देखने को मिलता है। इससे डाइजेशन बहुत मजबूत हो जाता है और इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है। दूध, घी और हल्दी का फ़ायदा शरीर में लंबे समय तक बरकरार रहता है। जोड़ों के दर्द में राहत। दूध में कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए यह हड्डियों के मजबूती के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। दूसरी ओर घी जोड़ों के बीच लुब्रिकेशन का काम करता है। घी में विटामिन के टू मौजूद होता है, जो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन के लिए ज़रूरी है। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन कंपाउंड में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है, जो जोड़ों के बीच सूजन को नहीं होने देता है। इस तरह हल्दी, घी और दूध का कॉम्बिनेशन जोड़ों के दर्द के लिए दुश्मन है। स्किन के लिए घी, दूध और हल्दी का कॉम्बिनेशन स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज करता है। यह ड्राई स्किन वालों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। घी, दूध और हल्दी का नियमित रूप से सेवन स्किन में शाइनिंग और ग्लोनेस लाता है। चेहरे से दाग धब्बे हटाने में भी यह फ़ायदेमंद होता है। सर्दी खांसी में रामबाण। दूध और घी का इस्तेमाल सर्दी खांसी में सदियों से होता है। दूध, घी और हल्दी कफ, पीत और बात तीनों दोषों को मिटाता है। एक गिलास दूध में आधा चम्मच घी यानी 10 ग्राम घी और आधा छोटा चम्मच हल्दी यानी लगभग 4 से 5 ग्राम हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी खांसी से तुरंत राहत मिलती है। यह गले में हर तरह की समस्याओं से राहत दिलाता है। इम्यूनिटी बूस्टर, दूध अपने आप में संपूर्ण आहार है। इसमें इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए कई तरह के विटामिन्स तथा मिनरल्स होते हैं। हल्दी एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, जो शरीर में किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से लड़ने में सक्षम होता है। घी में omega three, omega six fatty acid, vitamin E, zinc, magnesium पाया जाता है, जो एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। इस प्रकार इन तीनों का कॉम्बिनेशन इम्यूनिटी बूस्ट करने में कारगर होता है। दूध, घी तथा हल्दी के सेवन से पुरुषों में यौन क्षमता की वृद्धि होती है। इसे कैसे इस्तेमाल करें? हल्की आंच पर एक पैन चढ़ा दें, उसमें 10 ग्राम शुद्ध घी डालें। घी गर्म हो जाने पर उसमें एक गिलास दूध यानी 250 ग्राम से 300 ग्राम दूध डालें। इसे हल्की आंच में ही थोड़ी देर गर्म करें। इसके बाद छोटी चम्मच से आधा चम्मच हल्दी यानी चार से पाँच ग्राम हल्दी डालें। कुछ देर और हल्की आंच पर ही गर्म कर लें। फिर पैन को उतार कर ठंडा कर लें, फिर इसे पिए। यदि आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम न हो तो हल्का चीनी या गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे वीडियो के माध्यम से अपना ज्ञान बढ़ाएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।